Hello guys, welcome back to my channel. ये video class eight, nine, ten, eleven, twelfth class तक के बच्चों के लिए है। इसमें मैं आज आप लोगों को इंग्लिश में लेटर लिखना सिखाऊंगी। इसके साथ ही यहाँ मैंने वो एग्जाम्पल लिया है जो आप लोगों के एग्जाम में रिपीट होता है, रिपीटेड क्वेश्चन। सभी बच्चे इसे बहुत ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे। इसके साथ ही मैं आप लोगों को लेटर लिखने का फॉर्मेट भी बताऊंगी। You are Arun Aruna, living at 537 D D A flats, Prashant Vihar, Delhi. यहाँ बोला गया है बच्चों, आप अरुण हो या अरुणा हो। It means अगर आप ही हो तो आप अरुण हो, अगर आप शी हो तो आप अरुणा हो। यहाँ पे एड्रेस दिया गया है तो इसका मतलब हुआ आप अपने लेटर में वही एड्रेस को पुट करेंगे जो आप लोगों को क्वेश्चन में दे रखा है। सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे क्योंकि क्वेश्चन में एड्रेस दे रखा है 537, तो आप यही वाला एड्रेस अपने एप्लीकेशन में पुट करेंगे। You has come to know that your cousin often misses his classes in his new school. यहाँ बोला गया है कि आपको पता चला है जो आपके कज़न है वो अपने नए स्कूल में अपनी ओल्ड वाली क्लासेस को मिस कर रहे हैं। Since he is very intimate with you, write a letter advice him to avoid the company of those student who bunk off classes. सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे क्योंकि ये लेटर आप अपने कज़न को लिख रहे हो तो ये informal लेटर होगा। सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे। यहाँ पे बोला गया है क्योंकि उनका आपके साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशन रहा है तो आपको उनको एक लेटर लिखना है और उन्हें एडवाइस करना है कि आप उन बच्चों के कंपनी से दूर रहें जो क्लासेस को बंक करते हैं, जो क्लासेस को गोल करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग बच्चों एड्रेस लिखोगे क्योंकि एड्रेस क्वेश्चन में ही दे रखा है तो वही एड्रेस लिखा जाएगा जो क्वेश्चन में दे रखा है। 537 D D A flats बिना लाइन छोड़े, प्रशांत विहार बिना लाइन छोड़े, दिल्ली। आप लोग भी एग्जाम में इस रूल को फॉलो करेंगे। एक लाइन छोड़ते हुए डेट, डेट डालने का फॉर्मेट है, हमेशा याद रखना आज की डेट डलती है जो भी आज की हो। जैसे आज 20 दिसंबर है तो मैं 30 की जगह 20 लिखूंगी, अप्रैल की जगह मैं दिसंबर लिखूंगी, D E C E M B E R, comma डालते हुए 2022, 2022 लिख के छोड़ दूंगी। इसके बाद आप लोग एक लाइन छोड़ते हुए डियर अतुल लिखोगे। it means आप अपने फ्रेंड का नाम लिखेंगे जो भी आपके यहाँ पे कज़न बताया गया है। कोमा डालते हुए बिना लाइन छोड़े लेटर को लिखना शुरू करेंगे। Hope you have settle in your new house, you have not written any letter to me since long. यहाँ पे बोला गया है कि उम्मीद है कि आप अपने नए घर में शिफ्ट हो गए होंगे, लेकिन बहुत दिनों से आपने मुझे कोई भी लेटर नहीं लिखा है। I miss you, मैं आपको याद कर रहा हूँ या कर रही हूँ। Please write to me frequently. आप मुझे जल्द से जल्द लेटर लिखें। इसके बाद बच्चों आप लोग लेटर डालते हुए बिना लाइन छोड़ते हुए लिखोगे I feel sorry and concern when I came to know from a reliable source that you are missing your classes in the school. यहाँ पे बोला गया है बच्चों कि मुझे एक सोर्स से पता चला है कि आप अपने ओल्ड स्कूल को बहुत मिस कर रहे हैं अपने नए स्कूल में। You never had that habit when you were here. अब यहाँ पे बोला गया है जब आप यहाँ थे तो तब ये आदत आपको बिल्कुल भी नहीं थी। इसके बाद आप लोग एक लाइन छोड़ते हुए नेक्स्ट पैरा लिखेंगे। Dear Atul, we are not only cousin but also intimate friends. यहाँ बोला गया है हम सिर्फ कज़न ही नहीं हैं, हम फ्रेंड्स भी हैं। एज अ ट्रू फ्रेंड हम लोग सच्चे दोस्त हैं। I want to tell you that is your character and career formation period. अब यहाँ पे बोला गया है कि मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ, चाहती हूँ कि ये समय आपके कैरेक्टर और आपके करियर, करियर के फॉर्मेशन का है। मीन्स कि ये वो समय है जिसमें आप अपना करियर बना और बिगाड़ सकते हैं। If you don't pay attention to your study you will repeat later on. अब यहाँ बोला गया है बच्चों कि अगर आपने स्टडी पे ध्यान नहीं दिया तो आपको बाद में पछताना पड़ेगा, repent later on. So my dear, avoid the company of those students who bunk off classes. यहाँ बोला गया है कि आप जो है उन स्टूडेंट्स की, उन बच्चों की कंपनी से दूर रहें जो क्लासेस को बंक करते हैं, गोल करते हैं। Attend class sincerely and regularly. यहाँ पे बोला गया है आप अपनी क्लासेस को रेगुलरली और सिंसियरली से अटेंड करें। Don't forget you can understand a topic better when your teacher is there to remove your doubt and difficulties. यहाँ बोला गया है बच्चों कि आप किसी भी सब्जेक्ट को बेहतर तरीके से आप जब समझ सकते हो जब आपकी टीचर आपके डाउट्स को और आपकी कठिनाइयों को दूर करने के लिए हो, तो आप, तो आप किसी भी सब्जेक्ट के टॉपिक को बहुत अच्छे से समझ सकते हो। I am sure you will come out with flying colours. यहाँ बोला गया है कि मुझे उम्मीद है आप उड़ते हुए रंगों के साथ बाहर आएंगे। That will give you real happiness, pleasure, contentments and win you respect too. अब यहाँ पे बोला गया है इससे आपको खुशी मिलेगी, सेटिस्फेक्शन मिलेगी और आपको रेस्पेक्ट यानी कि सम्मान भी मिलेगा। इसके बाद बच्चों आप लोग एक लाइन छोड़ते हुए लिखोगे I hope you will heed to my piece of advice, your loving cousin. यहाँ पे बोला गया है कि आप मेरी लिखी गई एडवाइस पर ध्यान देंगे। Your loving cousin आप लोग लिखोगे बिना लाइन छोड़ते हुए, एक लाइन छोड़ते हुए अरुण मीन्स कि अपना नाम लिख के छोड़ देंगे जो आप लोगों को लेटर में दे रखा था। अरुण अगर आप ही हैं, अगर आप शी हैं तो अरुणा। सभी बच्चे बहुत ध्यान से सुनेंगे। अगर लेटर में कोई भी नाम नहीं दे रखा होगा तो आप कोई भी नाम या अपना नाम लिख करके छोड़ सकते हैं। तो यहाँ से हमारा लेटर होता है कंप्लीट।